सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ सैमसंग की तरफ से एक नया बहुत ही ज़्यादा बढ़िया budget mobile Samsung Galaxy F12, जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया सैमसंग ने ग्यारह हज़ार का। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इस मोबाइल की Unboxing करके आपको बताऊंगा इसके अंदर क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इसको ख़रीदना चाहिए या फिर नहीं ख़रीदना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। बॉक्स आपको इसका कुछ इस तरीके से मिल जाता है। पीछे की तरफ ये सारी स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं, आप पढ़ सकते हैं। बाकी इसके बॉक्स के ऊपर रेट लिखा हुआ मिलता है आपको तेरह हज़ार का, लेकिन ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा ग्यारह हज़ार में। रेट है इसका ग्यारह हज़ार। चलिए देखते हैं इसके साथ क्या-क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है ऊपर की तरफ लगा हुआ, जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। लेंथ इसकी नॉर्मल है, बाकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। बाकी दोस्तों कवर इसके साथ आपको नहीं मिलता बॉक्स के अंदर। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक पंद्रह वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, फास्ट, बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी में। अब ये सारा सामान आपको मिलता है सैमसंग Galaxy F12 के साथ ग्यारह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको वैसे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल भी है काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की, और आपको इंपॉर्टेंट चीज़ चार्जर भी फास्ट मिल जाता है बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ। कमी यही है इसके साथ आपको कवर नहीं दिया गया बॉक्स के अंदर। और दोस्तों ईयरफोन्स तो आपको आजकल लगभग किसी भी स्मार्टफोन के साथ देखने को नहीं मिलते, जो इसके साथ भी आपको नहीं दिए गए। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स इसके अंदर फिर भी काफ़ी बढ़िया हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इसके अंदर आपको डिज़ाइन मिलता है हार्ड प्लास्टिक के टाइप का। बैक साइड से आप देखेंगे तो इसमें आपको कुछ इस तरीके से लाइनिंग्स मिल जाती हैं जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती हैं। डिज़ाइन जो है हार्ड प्लास्टिक के टाइप का है, तो स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं इसके बैक पैनल पे। नीचे की तरफ आपको सैमसंग की ब्रांडिंग दी गई है। स्क्वायर शेप में आपको कैमरे मिल जाते हैं लेफ्ट साइड पर ऊपर की तरफ। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको कैमरे के बारे में बात करें तो पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं कुछ इस तरीके के डिज़ाइन में, जिसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा कैमरा है पाँच मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको फिर भी रेट के हिसाब से इसके अंदर काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। करीब से भी आप इसकी लाइनिंग का डिज़ाइन देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से है जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इसका डिज़ाइन कैसा लगा ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों इसका कलर भी डिज़ाइन भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है डिज़ाइन की और लुक वाइज भी बढ़िया है।
बात करें दोस्तों इसके डिस्प्ले के बारे में और कर लेते हैं इसको ऑन। मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर आपको Features कैसे दिए गए हैं, अंदर से यूज़ करने में ये मोबाइल कैसा लगता है। तो दोस्तों डिस्प्ले इसके अंदर आपको दी गई है साढ़े छः इंच की, लगभग सिक्स पॉइंट फाइव इंच की डिस्प्ले मिल जाती है इसके अंदर आपको, जो कि एक I P S H D plus ही डिस्प्ले है। ये मुझे इसमें कमी लगी, कम से कम full H D plus display होनी चाहिए थी तो काफ़ी बढ़िया रहता। और दोस्तों इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले नहीं दी गई, I P S ही मिलती है, जो अक्सर सैमसंग के स्मार्टफोन्स में सभी लोगों को पसंद होती है एमोलेड डिस्प्ले, वो इसके अंदर आपको नहीं मिलती। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो इस मोबाइल के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको सैमसंग का वन you आई दिया गया है। तो दोस्तों अंदर से चलाने में ये मोबाइल बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। पर्सनली इस चीज़ में मुझे ये मोबाइल बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, यूज़ करने में ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसके अंदर आपको दोस्तों डिस्प्ले के अंदर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, ये खूबी काफ़ी बढ़िया है। तो जब आप इसको यूज़ करते हैं तो आपको काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है, ये खूबी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है इसके अंदर। अब इसके डिस्प्ले में आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन आपको दिया गया है नॉच वाला, एजिस बेजल्स नॉर्मल दिए गए हैं। तो दोस्तों डिज़ाइन तो नॉर्मल ही मिलता है, अगर पंचोल कैमरे वाला डिज़ाइन होता तो और ज़्यादा अच्छा रहता। बाकी अगर आप इसके डिस्प्ले के कलर्स देखेंगे, ब्राइटनेस देखेंगे, तो हालांकि इसके अंदर आपको I P S C display दी गई है, एमोलेड तो नहीं मिलती और एच डी प्लस सी डिस्प्ले है, लेकिन फिर भी दोस्तों डिस्प्ले के जो इसके कलर्स हैं, क्वालिटी है, ब्राइटनेस है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं इसके अंदर। क्वालिटी वाइज वैसे फिर भी डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया दी गई है। इस एंगल से भी आप इसका डिज़ाइन देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से आपको मिल जाता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको बैक पैनल पे नहीं दिया गया, लेकिन फिंगरप्रिंट स्कैनर इस मोबाइल के अंदर आपको मिल जाता है। कैमरे के ठीक नीचे आपको दी गई है फ्लैश लाइट। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इसको तो सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ, और साइड से आप देख सकते हैं इस मोबाइल को, ये आपको ज़्यादा ना मोटा मिलता है ना ज़्यादा पतला। बाकी दोस्तों सिम की ट्रे ऐसी मिलती है इसके अंदर कि आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये खूब इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। इसी के साथ दोस्तों नीचे की साइड से आप देखेंगे इसको तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है इस तरफ, टाइप सी पोर्ट मिल जाता है इसके अंदर आपको। साइडों से जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो भी काफ़ी बढ़िया है। राइट साइड पर आपको मिलते हैं वॉल्यूम के बटन्स, उसी के ठीक नीचे दिया गया है पावर का बटन। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको साइड में मिलता है पावर के बटन के अंदर ही, तो फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है साइड में। ऊपर से देखेंगे तो आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक भी दिया गया है इसके अंदर आपको, ये खूबी मिल जाती है। अब दोस्तों ग्यारह हज़ार में इसमें आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। चलिए चलते हैं सेटिंग्स के अंदर, मैं आपको दिखा देता हूँ कितनी इंटरनल स्टोरेज इसके अंदर आपको फ्री दी गई है चौंसठ जी बी में से। तो दोस्तों इसके अंदर आपको तकरीबन फ्री मेमोरी मिल जाती है अड़तालीस जी बी के आसपास, तकरीबन सोलह जी बी जो है पहले से ही यूज्ड है, तो आपको अड़तालीस जी बी स्टोरेज फ्री मिल जाती है इसके अंदर आपको तकरीबन। चलिए देख लेते हैं इसके अंदर आपको एंड्रॉयड का कौन सा वर्जन दिया गया है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको सैमसंग के वन you आई का 3.1 वर्जन मिलता है जो काफ़ी बढ़िया है, और एंड्रॉयड का लेटेस्ट वर्जन दिया गया है एंड्रॉयड 11। तो सॉफ्टवेयर तो इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा अपडेटेड मिल जाता है, बहुत ज़्यादा लेटेस्ट, ये खूब इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो इसके अंदर आपको बैटरी मिलती है छः हज़ार एम एच की।
एक दिन का बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और दोस्तों चार्जर भी फास्ट दिया गया है बॉक्स के अंदर ही। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो इसके अंदर आपको मिलता है एक्जीनोस का 850 प्रोसेसर। अब देखिए दोस्तों, अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, तो वैसे तो इस रेंज के अंदर आपको और ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन्स भी देखने को मिल जाते हैं, बहुत ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर वाले। बाकी अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, थोड़ा बहुत आपका हैवी यूज़ है, जैसा आप व्हाट्सएप यूट्यूब वगैरह यूज़ करते हैं, थोड़ी बहुत मल्टीटास्किंग करनी है, तो इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। हैवी यूज़ के हिसाब से मुझे ये मोबाइल नॉर्मल ही लगा। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इसके अंदर Galaxy F12 में ग्यारह हज़ार में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इसको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो इसमें कैसी है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो अच्छे डिज़ाइन के लिए आप इस मोबाइल को ले सकते हैं। लुक वाइज भी बढ़िया है डिज़ाइन और दोस्तों क्वालिटी में भी अच्छा दिया गया है। बाकी दोस्तों अगर आपके लिए बैटरी मैटर करती है तो भी ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। बैटरी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है छः हज़ार एम एच की, चार्जर भी फास्ट मिल जाता है। अच्छी बैटरी बैकअप के लिए आप इसको ले सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको कैमरा बढ़िया चाहिए तो रेट के हिसाब से वैसे इसके अंदर आपको कैमरे की परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाती है, आप इस मोबाइल को ख़रीद सकते हैं। अगर आपको यूज़र इंटरफेस बढ़िया चाहिए तो भी ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। ये खूबी तो इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा दी गई है, जो बहुत से लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, जो चीज़ इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर बहुत बढ़िया चाहिए तो अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो आप कोई और सा स्मार्टफोन भी देख सकते हैं इस बजट के अंदर, और दूसरे बढ़िया स्मार्टफोन्स आपको मिल जाते हैं ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर वाले। नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। बाकी दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले ही बहुत बढ़िया चाहिए तो आप वैसे सैमसंग का कोई और सा स्मार्टफोन भी देख सकते हैं एमोलेड डिस्प्ले के साथ। इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले नहीं दी गई, बाकी फिर भी इसके अंदर आपको डिस्प्ले के जो कलर्स मिलते हैं, ब्राइटनेस मिलती है, वो काफ़ी बढ़िया ही दी गई है। और दोस्तों नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। तो वैसे रेट के हिसाब से इसके अंदर आपको डिस्प्ले काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो दोस्तों देखा जाए तो लगभग सारी खूबियाँ इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दी गई हैं। अगर आपको सैमसंग का ही स्मार्टफोन पसंद है तो ग्यारह हज़ार में ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। बस एक चीज़ मुझे इसके अंदर एवरेज ही लगी, जो कि है इसकी परफॉर्मेंस, इसका प्रोसेसर। इसके अंदर आपको थोड़ी हैंग होने की दिक्कत मिल सकती है अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो, तो इसके अंदर आपको प्रॉब्लम होगी। बाकी सारी चीज़ें इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दी गई हैं। रेट के हिसाब से मुझे ये मोबाइल फिर भी सैमसंग को देखते हुए अच्छा लगा। बाकी अगर एमोलेड डिस्प्ले होती तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहता और प्रोसेसर थोड़ा बेटर होता तो काफ़ी अच्छा रहता। आप बताइएगा दोस्तों फिर भी कमेंट करके आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों अगर आपको इसका कंपैरिजन देखना है किसी और अपने पसंद के स्मार्टफोन के साथ तो वो चीज़ भी कमेंट कर दिएगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी पसंद की वीडियो जल्दी लेकर आने की। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।